हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि मीराबाई चानू ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है, जिसमें मेरे दोस्तों उन्होंने जीता है सिल्वर मेडल टोक्यो ओलंपिक में। तो आइएगा एक नजर डालते हैं इनके अब तक के सफर पर। इनका जो ये कारवा है, जो इनके ये मेडल जीतने की सीरीज है, ये कब से चली आ रही है और आज तक कहां-कहां पर मेरे दोस्तों और किन-किन प्रतियोगिताओं में इन्होंने मेडल जीता है। तो दोस्तों ये सफर शुरू होता है 2014 से। 2014 ग्लासगो में कॉमनवेल्थ गेम्स मेरे दोस्तों, वहां पर 48 किलोग्राम कैटेगरी में मीराबाई चानू ने सबसे पहले जीता था मेरे दोस्तों सिल्वर मेडल। तो ये इनका पहला मेडल था दोस्तों। उसके बाद अगर इसी को हम आगे बढ़ाते हैं तो 2016 में इन्होंने रियो डे जेनेरियो ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन वहां पर यह मेडल नहीं जीत पाई थी। लेकिन यहीं पर इनका सफर नहीं रुका, फिर आया 2017 और दोस्तों 2017 के साथ यूएसए में होने वाली वर्ल्ड चैंपियनशिप में मीराबाई चानू ने दागा सीधा गोल्ड मेरे दोस्तों, ये इनका दूसरा बड़ा मेडल था। उसके बाद मेरे दोस्तों 2018 में एक बारी फिर से जब आप लोगों के कॉमनवेल्थ गेम्स हुए गोल्ड कोस्ट में मेरे दोस्तों, गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में आप लोगों के, तो मेरे दोस्तों क्या वहां पर इन्होंने फिर से जीता क्या एक गोल्ड मेडल। दोस्तों ये इनका तीसरा एक बड़ा मेडल था। और इसी साल भारत सरकार ने इनके पिछले चार साल के खेल को देखते हुए इनको मेरे दोस्तों दिया था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। 2018 में विराट कोहली के साथ में जो हमारे खेल का सर्वोच्च सम्मान है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, वो इनको 2018 में मिला था दोस्तों। उसके बाद 2020 में यहां पर बात आती है एशियन गेम्स की, जो कि ताशकंद में हुए थे। वहां पर मेरे दोस्तों इन्होंने जीता था अपनी लाइफ का चौथा बड़ा मेडल, ब्रॉन्ज मेडल मेरे दोस्तों। और उसके बाद इन्होंने अपने सफर को जारी रखते हुए अभी हाल ही में, आज ही मेरे दोस्तों टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने जीता है मेरे दोस्तों अपने जीवन का पांचवां बड़ा मेडल, जो कि सिल्वर मेडल है। आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों। मुझे आप लोग यहां पर क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड में कितनी प्राइज मनी दी जाती है। और इसी तरह की छोटी-छोटी वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पर चाहिएगा नीचे कमेंट करते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।